Hello friends, how are you guys? Today I have brought you a mop which I ordered a few days before Amazon When I bought it, when I bought it, the delivery charges were free and I got it for 700 rupes This is a heavy quality floor mop with a bucket What are you given? There are many parts I think it is very small and I also thought that it is not right for my home because there are many big rooms and floors I thought I should go back but when I saw it I didn't return so I had to keep it and I had to keep it and when I used it I thought it was so big that I could tell you so I was able to make it so I prepared the video which I had to make it after I used it and then I gave it so when I had the unboxing I had to do this so there are parts and I'm going to show you और आपको सबसे पहले मैं एक बात बताने वाली हूँ कि यह बहुत ही सही है, बहुत ही प्रफेक्ट है, आपको जब आप लेंगे अपने घर के लिए तो आपको बहुत अच्छा लगेंगा, यह पसंद आएंगा, यह प्रोड़क्ट बहुत काफी लोगों ने लिया है, मेरे इसमें हमें पैड मिलता है, दो और उसे स्टीक करना परता है, एक बार स्टीक हो जाता है तो निकलता नहीं है, फिर आप अराम से इसका यूज कर सकते हैं, इसमें जो बकेट डीवी है, इसमें दो आप देख सकते हो, कि एक स्मूट टाइप के यह बटन समझ दीजी है, मिल परत चाहिए है, तो यह हैं इसे सबसे पहले हम पर कर लेते हैं, सभी पार्ट इसके मुझे कपी बढ़िया लग रहे हैं, कौलिटी बहुत है, जबर्दस्त है, और यह है माप का हैंडल, तो फ़्ली यह माप को हम तयार कर लेते हैं, इसमें एक बार से अच्छी से फिट कर लेना है बस तो यहां पर अच्छे से fit हो गया है तो हमने handle मॉप तयार कर लिया है अब हम बकेट लेते हैं से पानी भर लेते पानी हमें किसमें भरना है आपको मैं दिखा देती हूं कि जो बड़ा हिशा होता है उसमें हमें पानी भरना है, बकेट का जो बड़ा हिसा आई और डख्कन को इस तरह से फिट कर लिया ब्यादा अब इसके साब जो रखते हैं ये इस पाट को कैसे लगाना है ये लगाने जोगोया है आप देख लिएजे लिदां केूड है पहले मॉप को गीला करते हैं और जो एक्ष्टा का पानी है दूस्तों दूसरी साइड में हमें लीप करके हटा देना है इस तरह से कि एक्ष्टा निए टूसरी पुच्वांस केता है गो से रखता हैं और रहे हैं है इसका पानी को से रह तो और भी मॉप कभारों में और भी ख़ाया, तो क्योंकि बच्चे गिर जाते हैं, तो यह सब नहीं होता है, जब हम इसमें इसका यूज करते हैं, तो अगर आप फैन चालू कर लेते हो, तो फैन नहीं भी अगर आपने चालू करें, तब भी दोस्तो पानी इसमें फ्लोर पर नहीं रखता है, यह मॉप और जो पैड है, पैड को कि गंदगे भी आ जाती है पुरी, साफ हो जाता है फ्लोर हमारे अगर का, और साती जब हम इस बकेड में, जब हम इस तरह से इसको वाश करते है इस पैड को, और दूसरी साइट में जब आप पानी को ड्रेन करते हैं देका यह आप पूरा पानी, और हम पождशा मार बाड की बार लेते अच्छे से, तो हलका सा पैड होता है गीला, जिससे यह होता है कि फ्लोर में जितनी भी गंदगी है वह पैड पे आ जाती है, और आपका घर क्लीन हो जाता है, ज्यादा पानी के ज़रुवत नहीं के पड़ती है, ज्यादा पानी नहीं लेता है और काफी तो फ्लोर गीला है घर का ऐसा नहीं होता है आप फिर दो मिनट के अंदर चल भी सकते हैं और दोस्तों शुरु शुरु में मुझे डर लग रहा था कि यह प्लास्टिक है तो यह बहुत जल्दी तूट जाएंगा क्योंकि मुरता है तो मुरने में प्लास्टिक तूटने का ड यह बहुत जाएंगा क्योंकि मुझे परफेक्ट लगा है और दोस्तों यह मुझे लगता है यह चोटे साइस का मैंने लिया है और आप दिखोंगे अमाजोन में तो आपको बड़े साइस का भी मिलता है जो अजार रुपे की उपर का होता है और वो भी आप ले सकते हैं औ अगर आपकी फैमिली अगर स्मॉल है बड़ी भी है तब भी आपको यह सही लगेंगा साड़े साथ सुमे काफी अच्छा है यह दोस्तों मैं जितनी तारिफ करूं इतना कम है इसका लिंक आपको मेरे दिस्क्रिप्स में मिलेंगा वहां से आप पच्छेस कर सकते हैं उसे तो इसमें जो दोस्तों में पैड मिलता है इसको आप वाशिंग मशिन में भी वाश कर सकते हैं या फिर अपने हाथों से भी आप इसको वाश कर सकते हो आसानी से और इसको इंस्टॉलेशन मैंने आपको बता दिया बहुत एजी है और आपको मैंने फ्लोर को क्लीन करते वी दिखाया है तो मुझे लगता है आपको यह हैल्प लगा है वीडियो तो लाइक ज़रू करियेंगा इस वीडियो में इतनी है थैंकि फर वचिंग